दोस्तों हमारी दुनिया तेजी से बढ़ रही है हमारी जिन्दगी को आसान बनाने के लिए वेग्यानिक हर दिन कुछ नई चीजों का अविश्कार करते है लेकिन जिस तरह दुनिया तेजी से बढ़ रही है उसी तरह जहनसंख्या और सडकों पर ट्रैफिक भी तेजी से बढ़ रहा है जिन चीजों का अविश्कार हमारा समय बचाने के लिए किया गया था आज वही चीजे हमारा समय बरबाद कर देती है क्योंकि ये ट्राफिक लगातार बढ़ती जा रही है लेकिन इंसानों ने इसका भी विकल्प ढून लिया है अमेरिका की कमपनी ने एक ऐसा फ्यूचर एर बस का डिजाइन तयार किया है जो कि बहुत ही पतले से ट्रैक पर चलता है इस बस को सडकों पर चलने के लिए बहुत कम जगह की जरूरत पड़ती है इसका उप्योग फ्यूचर में काफी फाइदेवन साबित हो सकता है जिससे इंसानों का बहुत समय बचेगा और दुरगटना भी नई होगी इस बस में पैसेंजर्स के लिए बहुत सारी सुविधाई भी माजूद है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में जानते हैं कुछ ऐसे ही फ्यूचर ट्रांसपोर्ट के बारे में जो हमारी जंदगी को और भी आसान बना देगी पहले निंबर पर है हाइपर लूप ये मैगनेटिक लेविटेशन के सहारे एक वेक्यूम ट्यूब में चलने वाली ट्रेन है इसे ही हाइपर लूप कहा जाता है हाइपर लूप एक ऐसा फ्यूचर ट्रांसपोर्ट है जिसके जर्ये तीन से चार घंटे की दूरी को महज 15 मिनिट में ही ताई कर पाएंगे क्योंकि हाइपर लूप बहुत तीजी से चलती है ये प्लेन से भी तेज गती से चलती है हाइपर लूप की टेस्टिंग पूरी हो चुके ये जल्दी हमें दिखने को मिलेगी ये हाइपर लूप 1000 किलोमेटर पावर की स्पीड से चलती है भारत में मुंबई से लेकर पूरे तक इसे चलाने की तयारी भी चल रही है मुंबई से पूरे तक की दूरी को हम 15 से 20 मिनिट में ही ताई कर पाएंगे दूसरी नंबर पर है हाई लगजरी क्रूज एर शिप ये एर शिप ट्रांस्परटेशन के खेतर में क्रान तिला सकती है इसमें वर सारी सुविधाय मौजूद है जो आपके सफर को आसान बना देगी इस एर शिप के अंदर लोबी एरिया, बियर बार, डाइनिंग एरिया, किचन, बेडरूम और वर्किंग स्पेस भी मौजूद है यानि अपना काम करते करते आप अपना सफर तै कर सकते हैं इस एर शिप में मनुरंजन का भी पूरा ध्यान रखा गया है तीसरी नंबर पर है हैंकोक हैंकोक कमपनी ने ऐसे टायर और गैजिट्स का अविशकार किया है जो भविश्य में हमारी दुनिया को बदल कर रख देगी इन टायरों को इतने खास तरीके से मेट्रियल से बनाया गया है कि कभी भी पंक्चर नहीं होगे ये टायर और इनके द्वारा बनाये गई गैजिट्स बहुत इजी तरीके से ट्रांस्फरम हो जाते हैं जिसकी वज़े से आप इसे कहीं भी चड़ा सकते हैं यहां तक कि इसे सीडियों पर भी चड़ाए जा सकता है इन सब विचारों को देख कर लगता है कि हमारा भविश्य बहुत सुनहरा होने वाला है चौथे नंबर पर है गायरोस्कॉप ट्रांस्पोर्टेशन गायरोस्कॉप ट्रांस्पोर्टेशन का कंसेप्ट बेहद ही अलग और युनिक है इस gyroscope transport का concept तयार किया जा चुका है इसमें बस implement करने की तयारी चल रही है ये कैसा transport है जो बहुत ही पतले से track पर चलता है इस transport को चलने के लिए ज़ादा जगह की जरुरत भी नहीं पड़ती gyroscope transport दिखने में एक बहुत बड़े aliens जैसा दिखता है ये transport भी कहीं तरह की सुविधाओ से less है इस transport में accident होने का खत्रा बिलकुल नहीं है gyroscope ने एक और transport का design तयार किया है जो भविश्य में काफी मददगार साबित होगा ये बड़े बड़े building में आग लगने पर उसे आसानी से बुजाने में और वहाँ फसे लोगों को बचाने में सक्षम होगी पाँचवे नमबर पर है अंडर टरनल कॉंसेप्ट SpaceX और Tesla कंपनी के founder एलन मस्क ने अंडर ग्राउंड टरनल का कंसेप्ट तयार किया है इसमें Magnetic Levitation Technology का इस्तमाल किया गया है इसमें ट्रैफिक में फसे कार को लिफ्ट करके अंडर ग्राउंड टरनल की द्वारा आपको आपके डेस्टिनेशन तक पहुचाय जाता है इसकी स्पीड 200 किलोमेटर पर आवर क्रक्की होगी ये अंडर ग्राउंड टरनल कॉंसेप्ट कब तक देखने को मिलेगा इसका कंपनी ने अभी तक खुलासा तो नहीं किया है लेकिन जब भी बनेगा ये हमारी जिंदगी को बदल कर रख देगा चटे नंबर पर है स्काई ट्रेन इस ट्रेन को भविश्य को ध्यान में रखते हुए बनाय गया है इस स्काई ट्रेन को दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस और्गनाईजेशन और नासा ने मिल कर बनाया है इस ट्रेन में छुटे छुटे स्पोर्ट होंगे जो मैगनेटिक लेविटेशन, ग्रेविटी और एलेक्ट्रिसिटी की मदद से चलेगी इन हर एक स्पोर्ट में सिर्फ दो लोग ही बैठ सकते इस ट्रेन की हाइस्ट स्पीड की बात करें तो ये 250 किलोमेटर पर आवर से चलेगी इस ट्रेन को इसराइल में बना भी लिया गया है और इसकी टेस्टिंग भी हो गई है और नेक्स्ट दो सालों के अंदर कई देशों में देखने को भी मिलेगी दोस्तों आप लोगों को कौन सी टेकनलोजी सबसे अच्छी लगी मुझे कमेंट करकर जरूर बताएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना के बताओएव जरूर कर देखने कुआ है